हेलो एव्रिवोंड कैसे हैं आप लोग जैसा कि आप लोग को मालूम है कि आज हम लोग बिर्यानी बना रहे हैं तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट यह देखें धूसर् हमारी चीकन की ग्रेवी चीकन के साथ में गया त्यार में आपने चिकन प्लैस कर रहा हूं तो दोस्तों इसको कवर करिए और इसको करीब है तीन मेट के ले बकाई है जब तक कि आपके जो है चिकन की वह ऐसे क्रिस्पीना हो जाए फिर हम इसको पैन से निकाल देंगे दियान रिए कि ऐसा अच्छा कलर इसमें आए तो सेंपन पे हम ने आप तोड़ा ओए लिया दोबारा और पर हम अपने होल स्पाइस एड गरेंगे तो होल स्पाइस में हम एड करेंगे चानी आप से मच्छ खोब्स अनन को तब तक फ्राइग अरिंगे जब तक हमें एक इन गचा आरोमा हम तक ना पॉचे जैसे दोस्तों आपको इन की खुश्पवाने लगे आप अपने बाकी के स्पाइस में हैड कर दें पहुत ही सिबल रेसीप ये दोस्तों साथ ही साथ अभी यहां पर हम अपने प्याज एड कर देंगे या द में दोस्तों हम थोड़ा नमग करेंगे ताकि ये प्याज़ी दे पानी शोटे और जल्दी ते करमलाइज हों साथ ही साथ में पचास ग्राम बटर भी यूज कर रह इसमें तो इसको कुछ फैट चाहिए राइ होने के लिए यहां पर देख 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 के दुस्तों आप सा कलर अधिसाद अभी मैंने यहां पर जिंजर गालिक वेस्ट एड किया हुआ है और मैं इसको तब तक कुक करूंगा चब तक यह सा कलर गोल्डर ब्राउन ना हो जाए जैसे से कलर गोल्डर ब्राउन हुआ मैंने इसमें भी टमेटो एड कर दिये हैं और यह तम टमेटो इसको मैं सब सक पगाऊंगा जब तक यह तमेटो सॉफ्ट ना हो जाएं दोस्तों जैसे यह तमेटो तोरह सॉफ्ट होए हैं मैंने पर पानी एड किया हुआ है साथ ही साथ मैं अपने इसमें ड्राइज स्पाइसे ड्राइज कर रहा हूं दोस्तों और इसको अच्छे से मिक्स कर रहा हूं उसके बाद जैसे अच्छे से यह पक जायें इसको करीमन मैंने पांच मैट केलिए पकाया है जैसे अच्छे से यह पक गया है मसाले अभी मैं असपर देहिए अड किया हुआ है दाए को भी अच्छे से मिक्स कर के दो मिंट पकाऊँगा पिर जिसके बाद मैंने this मिन्ट एं तिलांट्रो एड़ किया हुए, साथी साथ मैं इस पे ग्रीन चिली भी एड़ की यहां पर दोस्तों मैं नमक दुबारा से एड़ करूगा, दोस्तों ध्यान रहे कि थोड़ा थोड़ा करके ही एड़ करें यहां पर मैंने अपना यह जो ड्राइ नीबू जो थे इसो के वे एड़ कर दिया तो जहते जहते आप इसमें नमक एड़ करते जाएंगे इसको टेस्ट करते जाएए ताकि आपको पता चले कि आगे हैं जब तक आपकी डिश्मन का तयार हो तब तक आपका एक तम में तो यहां पर दोटोऺ मेरे अपना चिकन एड़ कर दिया है, शoptन मैं इसको मैं थोड़ा दे कर दे राई पकाऊंगा साती मेरा यहां पर पनी गरम हो रहा है तो फुराइश के लिए तो और यहां फर इसका राई सेकर दिया है ॉखरीकर दिया है, जो गरीब आपके आपके राइस उबले ना इसको हमें सिमर कहना है दूसको जैसे आपका राइस 80% पॉक्स जाए इसको हम अच्छे से स्ट्रेंड कर लें इसको अच्छे से ड्रेन होने दें पानी को यह देखें दूसरों चिकन के तहां बैतरी नमारा यावे लग रहा है अभी हम यह जो हमारा राइस है इसको हम अपने चिकन के ओपर अच्छे से फेला के डाल देंगे अभी दोस्तों मेर पास जो मेरा सैफ्रान एंड मिल्क का जो मिक्षर था यह मैरा इसको ड्रिजल कर दिया साथी साथ मैं इस पे जो बचावा मिंट एंड स्लांत रोजा वोस्तों इस पे उपर स्प्रिंगल कर दिया है इसको करीबर दस मेंट तक पका है दोस्तों धिमी आच पे आप प्रियानी बना के रखी हुई है दोस्तों यह है चिकन बियानी इसकी जो रेक्सिपी वह वह ने भूत ही आप लोग्यों के लिए ताकि आप से असानी से घर पर बना सकें इसके इंग्रिटियंस पिर बहुत ही आप आपको आप घर पर असानी से मिल जाएंगे तो दोस्तों मैं आपको यही बोलना चाहूंगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों आपको पता है कि मैं यह चैनल पर बहुत ही रेसिपी आपको के साथ शेयर करता हूं तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए कुछ वीडियो वनाओ कोई रेसिपी वीडियो जो है मैं आपके लिए बना सकूं तो दोस्तों आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं और मैं किन अपले दूबें, तैक यू